सब्सक्राइब करने हैं तो उदर क्या आपने डेट मेंशन करने हैं ठीक है उसके बाद आज हमने क्या पढ़ना है आज का हमारा सबक क्या है आज हम लर्न करेंगे counting in 10 हम पीछे 10 पढ़कर आया है ठीक है अब हमने क्या करना है उसके counting करनी है question number one write the missing number and learn the number name हमने यहां क्या करना है write क्या करना है missing number missing number जो है वो write करना है and learn the number name यह number name दिये गया है हमने अब क्या करना है इसको learn करना है ठीक है, यहाँ पर देखें, student, one stack of ten, मतलब यहाँ पर one stack है, जिसके अंदर ten कहा है, block है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, one stack में कितने ten है, तो हम ने इसको क्या लिखा इदर ten, और इसको number name भी क्या लिखा ten, इसी तरीके से, student, यहाँ पर देखें, दो stack of ten, मतलब दो stack है, ठीक है, उसके अंदर कहा है, ten कितने है, अब देखें, one stack में ten थे न, one stack में कितने block थे, ten, इदर two stack हो जाएंगे, तो कितने block हो जाएंगे, twenty, इदर हम क्या लिखेंगे, twenty, मगर student आपके जहन में आएंगे, twenty, के से आया, तो आप यह याद रखेगा, इदर हमने क्या कर रहा था, one stack में, one stack था नहीं है, इसमें कितने block थे, ten, तो इदर two stack है, तो इदर कितने block होंगे, ten इसके, ten इसके, twenty, twenty, हमने missing number लिख दिया, अब उसके साथ से हमने क्या करना है, learn करना है, number name, इदर यह twenty है, तो हमने क्या इदर पढ़ा है, twenty, जी के, इसी तरह के से student यह भी सारे वैसी होंगे, आपको मैं last वाला यह करके बताती हूँ, अब student, यहाँ पर क्या करना है, nine stack of ten, tens की दीग गई है, nine stack, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, और हमें पता है, one stack में, कितने block है, ten, second में भी कितने ten है, third में भी कितने ten है, four में भी ten, five में भी ten, six में भी ten, seven में भी ten, eight में भी ten, और nine में भी ten, तो student इसके मताबिक क्या हुआ, one stack में ten थे, जो हमने ten, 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 ten को support, nine tens को plus किया, तो हमारे पर यहाँ पर क्या किया, 90, हमने इसका missing number तो लिए, अब हमने क्या करना है, learn करना है, number nine, 90, student, student मैंने आपको यह समझा दी, किस तरीके से होगा, मैंने आपको starting के और last का करके बताया है, बाकी के जो इदर center के हैं, student यह आप खुद की जीएगा, चीक है, यह आपकी, खुद की एक करह से activity हो जाएगी, जो मैंने आपको समझा है, student hour page number 21 complete होगा, अब हम next page के आते हैं, 22 के, question number 2, count in tense and write in ascending order, count तो करने हमने, किस को करने, इदर क्या दिया कै तेंस को, मगर write in ascending order, हमें पता करना है कि student ascending order क्या है, student ascending order क्या क्या किलाता है, go up, मतलब उपर जाना, जैसे छोटी चीज़ से, suppose करें, एक दिन, दो दिन, तीन, चार दिन, इसी तरीके से student भी क्या हो रहा है, पहले दिन, हमने, दो रोटी खाए, दूसरे दिन, तीन रोटी खाए, चोतर तर दौसर दौसर न पाँच रोटी खाए, इसी तरीके से student, मतलब day by day, step by step, क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहे europe, क्या हो रहा है student day by day step student बढ़ते ही जा रहा है ठीक है तो मतलब यहां पर क्या ascending order मतलब go up जैसे यहां पर आपको example के तोर पे आपको यह क्या बताया है student यह कहा किया है उन्हें यहां पर एक लिडर दी है मतलब महां पर एक series दी है उस पर देखें student बच्ची चरते जारी चरती चरते मतलब यह step up है मतलब यह go up मतलब उपड़ जारी है मतलब यह ascending order है जिसे यहां पर 10 दीए 20 हमने count करने 10 10 दीए 20 इसी तरीके से 30, 40, 50, 60, 70, 80 ठीक है इसी तरीके से student की सारों का आप खुद कीजिएगा इसी के साथ साथ है student हमने question number 3 क्या है हमारा question number 3 है count in tense and write in descending order हमने यहां भी count करना है tense को और लिखना किसमें descending order में किसमें इकना student descending order में लिखना है अब देखें यहां पर 90 है student 80 है पेले का आप समझेगी तो go up तो उपर जा रहा था ठीक है descending order क्या होता है go down go d o w and down go down नीचा रहा है student यह remember रखेंगा ascending descending order को हमेशा याद रखने कि go up कौन सा ascending और descending क्या है go down इसी तरीके से student यह देखें आपर क्या दिया है 90 80 इसी तरीके से 70 60 50 40 30 इसी तरीके से student यह सारा होगा उस student मैंने आपको question number two three तो कर रहा है इसकी मैं आपको activity भी बताना चाहती हूँ देखें उस student यहां पर देखें उस student यह क्या है student मैंने आपके लिए activity बढाई है यहां देखें यह student एक लिडर है सीड़ी है इस पर counting लिखी भी है देखें हो student हमने क्या पढ़ाता है ascending order क्या था student ascending order हमारे क्या था go up मतलब उपर जा रहा था और student descending देखें go down descending देखें go down मतलब मीच आ रहा है मैंने आपको यहां पर जो असान लफ़ों में student बताया है वही यहां पर मैंने एक activity के जरी बताया है जिसे ascending order में counting है go up उपर की तरफ जा रही है जिसे 1, 2, sorry 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 मतलब यह step by step बढ़ते जा रहा है इदर इसी तरीके से descending order था मतलब यह देखें descending order go down मीच आ रहा था जिसे 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10 इस तरीके से मतलब नीची की तरह पर रहा था यह हमारी activity थी ascending or descending में कि हमारी student complete होगी अब हम continue करते ही जो हम lecture कर रहे थे देखें students हमारा पाइस के question number four है which is greater which is smaller मतलब यहाँ पर क्या करना है कौन से greater है कौन से smaller है student हमने वो यहाँ पर write करना है write in the empty box यहाँ पर खाली box यहें गये है इसमें हमने write करना है one has been done of you तो student एक आपके लिए यहाँ पर done किया हुआ है देखें a है हमारा 40 is smaller than 60 यहाँ पर क्या है 40 कम है किसे कम है 60 से ठीक है student smaller कब है का हम यहाँ की हम student यह याद रखेंगा अफसर दो student होते हैं थोड़ से mind में वो हो जाता है कि समझ में नहीं आता है तो वो इस वाली रखम को हमेशा याद रखेंगे यहाँ वाली रखम को देखते वही हम बताएंगे जैसे यहाँ पर है 40 is smaller than 50 अब हम student हम B पर आते हैं 10 is this then 20 मैं ना student क्या कहा था आपको आपने यहाँ की जो रखम है ना इस पर लगोर करने यह इस से क्या है हमें पता है हम बोलेंगे क्या है इस से 20 से क्या है 10 क्या है इस से छोटी है तम क्या बोलेंगे 10 is smaller than 20 इसी तरीके से स्टुडेंट C D E F G H आपको कीजिएगा इसी के साथ से हमारा पीड नंबर 22 भी स्टुडेंट कम्प्लीट हो चुका है अला आपको